जिस तरह से डेली लेवल पे हम सबके घरों से वेस्ट एक्सक्रीट होता है, कुछ उसी तरह का काम हम सबकी बॉडीज भी करती हैं। कौन से बॉडी के पार्ट्स हैं जो इस काम में इन्वॉल्व होते हैं और कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका वो ध्यान रखते हैं, इसी बात से रिलेटेड है हमारा आज का टॉपिक। चलिए बात शुरू करते हैं। हेलो लर्नर्स, आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं उसका नाम है EXCRETORY SYSTEM. अब ये एक टाइप का ऑर्गन सिस्टम है जो कई सारे ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में प्रेजेंट होता है। ऑर्गन सिस्टम्स की अगर हम बात करें तो ये कुछ ऐसे सिस्टम होते हैं जिसमें कई सारे ऑर्गन्स मिलके काम करते हैं एक टीम की तरह, ताकि वो उस ऑर्गेनिज्म की बॉडी के लिए कुछ एक प्रॉपर स्पेसिफिक फंक्शन कंप्लीट कर सके। और हर ऑर्गन सिस्टम में कुछ ना कुछ अपने number of specific organs present होते हैं। EXCRETORY SYSTEM की अगर हम बात करें तो इसमें टोटल फोर ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। चलिए देख लेते हैं इसकी इमेज को। ये दिखाई देती है कुछ इस प्रकार से, और ये दिखाती है सारे ऑर्गन्स स्पेसिफिक उसी शेप और साइज में जैसे वो प्रेजेंट होते हैं बॉडी के अंदर। ऑल्दो इसको आसानी से समझने के लिए हम इसका एक हैंड ड्रॉन डायग्राम यूज करेंगे ताकि हमें लंबे समय तक ईजिली ये ऑर्गन सिस्टम याद रहे। और वो डायग्राम है ये, जैसे कि हम इस डायग्राम में देख सकते हैं, पहला पार्ट है ये, इसका नाम है किडनी। दूसरा पार्ट है ये, इसका नाम है URETERS. और तीसरा पार्ट है ये, इसका नाम है urinary bladder. And fourth and last part is this one, it is known as the urethra. अब इन सब पार्ट्स के डिस्क्रिप्शंस और इनके फंक्शंस की बात हम तब करेंगे जब हम टॉपिक में आगे जाएंगे। एक ऐसी डिटेल यहाँ पे है जो एग्जिस्ट करती है, जो इस ऑर्गन सिस्टम के नेम से ही हमें पता चलती है, और वो है वो वर्ड जिससे बनता है यहाँ पे शब्द EXCRETORY, which is excrete, जिसका मीनिंग होता है टू डिस्चार्ज समथिंग। डिस्चार्ज यानी कि किसी एक चीज को किसी एक जगह से बाहर निकाल देना। इस मीनिंग की बात रिलेट होगी जब हम इसके फंक्शन की बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस ऑर्गन सिस्टम का फंक्शन। स्टेटमेंट कहता है that it is a group of organs that work together towards the removal of waste in the form of urine from the body of an organism. समझते हैं इसके डिफरेंट हिस्सों को। पहला हिस्सा कहता है group of organs that work together. अब इस बात को तो हम ऑलरेडी जान चुके हैं जब हमने ऑर्गन सिस्टम के बारे में बात करी थी कि किसी भी ऑर्गन सिस्टम में कई सारे ऑर्गन्स मिलके काम करते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या काम करता है excretory system. It works towards the removal of waste in the form of urine from the body of an organism. अब यहाँ पे होती है मेन बात कि EXCRETORY SYSTEM बॉडी से वेस्ट निकालने के काम को करता है, और वो वेस्ट किस फॉर्म में होता है? लिक्विड फॉर्म में, जिसको हम जानते हैं यूरिन के नाम से। हिंदी में इसको हम जानते हैं मूत्र या फिर पेशाब के नाम से। तो इसको ऑर्गेनिज्म की बॉडी से बाहर निकालने का काम है EXCRETORY SYSTEM का। अब ये वेस्ट को निकालना क्यों ज़रूरी है, तो इसकी डिटेल्स तो हम टॉपिक में आगे जानेंगे। बाकी वेस्ट का निकलना बॉडी से ज़रूरी क्यों होता है, तो ये तो आप अपनी डेली लाइफ से रिलेट भी अगर करें तो समझ सकते हैं कि हम अपने घर से भी डेली लेवल पे वेस्ट को बाहर निकालते हैं। और ज़रा सोच के देखिए कि अगर हम वेस्ट को डेली लेवल पे अपने घर में इकट्ठा करने लगें तो कैसा एटमॉस्फेयर क्रिएट होगा, अनहेल्दी एटमॉस्फेयर। तो ये हो जाती है हमारी एक इंट्रोडक्टरी बात EXCRETORY SYSTEM के बारे में।
अब हम एक एक करके बात करेंगे EXCRETORY SYSTEM में आने वाले डिफरेंट ऑर्गन्स की। इसमें जो सबसे पहला ऑर्गन आता है इसका नाम है किडनी। सबसे पहले इस ऑर्गन की रियल इमेज देख लेते हैं, वो दिखाई देती है कुछ इस प्रकार से। अब इसमें काफ़ी सारी डिटेल्स हैं जो हम यहाँ पे मेकआउट नहीं कर सकते, तो इसी कारण से हम इसको एक सिंप्लीफाइड फॉर्म में देखेंगे और वो दिखाई देता है हमें इस डायग्राम के अंदर। अब इस पार्ट की डिटेल के बारे में मैं बात करूँ उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि किसी भी डायग्राम में क्या पैटर्न एग्जिस्ट करता है, और वो पैटर्न कुछ इस प्रकार से होता है कि कोई भी जो डायग्राम है उसमें बहुत सारे पार्ट्स एग्जिस्ट करते हैं, तो हर एक पार्ट में हम मोस्टली दो तरह की डिटेल्स पढ़ते हैं। पहली डिटेल होती है उनकी डिस्क्रिप्शन डिटेल, जिसमें डिटेल्स आती हैं उस पार्ट के बारे में, जैसे कि शेप कैसा है, कलर कैसा है, टेक्सचर कैसा है, लोकेशन क्या है उसकी। ये सारी डिटेल्स हेल्प करती हैं हमें उस पार्ट को पहचानने में। और दूसरी जो डिटेल आती है उस पार्ट के बारे में वो आती है उसकी फंक्शन डिटेल, जो उसकी मेन डिटेल होती है। अब डायग्राम्स के बारे में ये बेसिक बात जानने के बाद हम किडनी के बारे में बात शुरू करें तो किडनी अपने आप में एक ऐसा ऑर्गन है जो सारे ऑर्गन्स इस ऑर्गन सिस्टम में आएंगे उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस ये वाला पार्ट ही रखता है। शेप इसका जैसे कि हम देख चुके हैं, जिस तरह का शेप बीन्स का होता है जो कि एक फूड आइटम है, उसी तरह का शेप होता है इस पार्ट का भी। इसकी अगर लोकेशन की बात करें तो ये बॉडी का एक एरिया है जिसको हम एब्डोमेन के नाम से जानते हैं, या फिर दूसरा एक कॉमन नेम है जिसका बेली, यानी कि बेसिकली स्टमक वाला पोर्शन, वहीं पे ये लोकेटेड होती हैं। और थोड़ी सी और स्पेसिफिक बात करें तो रिब केज जो होता है उसका जो सबसे लोएस्ट पोर्शन है वहाँ पे एक किडनी होती है लेफ्ट पोर्शन में और एक किडनी होती है राइट पोर्शन में, तो वहाँ पे लोकेटेड होता है ये वाला पार्ट। क्वांटिटी जैसे कि हम ऑलरेडी देख चुके हैं, दो हैं इसकी। स्टेटमेंट में बोले तो हम कह सकते हैं one on either side of the backbone. तो ये हो जाती हैं कुछ डिटेल्स इसकी शेप, लोकेशन और क्वांटिटी के बारे में। एक और छोटी सी डिटेल की अगर बात करें जो ये बताती है कि इस ऑर्गन को हमारी बॉडी से कैसे कनेक्शन मिलता है, तो वो डिटेल ये कहती है that each kidney receives blood from the body parts through an artery which is known as the renal artery. अब किडनी जो हमारा यहाँ पे पार्ट है इसको बॉडी के सारे पार्ट से ब्लड मिलता है और ये ब्लड इसको मिलता है एक आर्टरी के थ्रू जिसको जाना जाता है रीनल आर्टरी के नाम से। और रीनल वर्ड हम यहाँ पे एसोसिएट कर सकते हैं किडनी के साथ। जो आर्टरी किडनी से कनेक्टेड है उसका नाम क्या पड़ गया, रीनल आर्टरी। तो ये तो बात हो जाती है किडनी के डिस्क्रिप्शन की। अब अगर इसके फंक्शन की बात करें तो इसका फंक्शन ये है कि इसके पास बॉडी के डिफरेंट पार्ट से जो ब्लड आता है उसमें से ये अलग-अलग तरह के वेस्ट को रिमूव करने का काम करता है। और यहाँ पे मेनली तीन तरह के वेस्ट हैं जो एग्जिस्ट करते हैं। पहला वेस्ट है यूरिया, दूसरा है यूरिक एसिड, तीसरा है एक्सेस वाटर। यूरिया अपने आप में एक ऐसा वेस्ट है जो बॉडी के ब्लड में प्रेजेंट होता है। जितना भी एक्सेस यूरिया प्रेजेंट है ब्लड के अंदर उसके रिमूवल का काम करती है किडनी। ये हुआ पहला वेस्ट। दूसरे वेस्ट यानी कि यूरिक एसिड की अगर बात करें तो वो एक ऐसा वेस्ट है जो बनता है जब बॉडी ब्रेक डाउन करती है certain chemicals which are known as purines, जो कि ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो या तो खाने में प्रेजेंट होते हैं
जैसे कि स्पिनच दैट इज पालक,
या फिर तब बनते हैं जब डीएनए ब्रेक डाउन करता है।
जैसे कि वो प्यूरिन्स जो डीएनए के अंदर प्रेजेंट हैं वो हैं एडेनिन और ग्वानिन।
तो यूरिक एसिड भी एक ऐसा ही वेस्ट है जो ब्लड में पास होता है, जो एक बार जब बन जाता है तो बॉडी के लिए वेस्ट है, इसलिए उसका रिमूवल ज़रूरी होता है और ये काम किडनी ही करती है। ये हो गई दूसरे वेस्ट की बात। तीसरे और आखिरी वेस्ट यानी कि एक्सेस वाटर की बात करें तो ये प्रोड्यूस होता है जब बॉडी के डिफरेंट सेल्स अपनी रिएक्शंस परफॉर्म करते हैं तो ये एक बाय प्रोडक्ट की तरह प्रोड्यूस होता है उनमें। इसका रिमूवल भी किसके द्वारा होता है? KIDNEYS के द्वारा। तो इस प्रकार से किडनी ये तीनों वेस्ट ब्लड में से निकाल लेती है बाहर। ऑल्सो ये वेस्ट जब EXCRETORY SYSTEM में आगे जाता है तो यूरिन के फॉर्म में ये जाता है, विच मीन्स दैट हम ये कह सकते हैं that urine is equal to urea plus uric acid plus excess water. एक इंपॉर्टेंट डिटेल यहाँ पे ये भी है कि ये सारा काम जो हम कह रहे हैं किडनी के द्वारा होता है, एक्चुअली होता है किडनी में प्रेजेंट बहुत सारी छोटी-छोटी यूनिट्स जिनको कॉमनली फिल्ट्रेशन यूनिट्स के नाम से बोला जाता है और उनका एग्जैक्ट नेम है नेफ्रॉन्स। अगर हम डायग्राम में देखें तो ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। इनके बारे में जो डिटेल्स हैं वो हम वीडियो के एंड में एक शॉर्ट वीडियो का लिंक दे देंगे, वहाँ पे हम पढ़ेंगे उसको अलग से। तो ये तो हो जाता है किडनी का पहला फंक्शन। दूसरे फंक्शन की बात करें तो किडनी का दूसरा फंक्शन है जो ब्लड किडनी ने प्यूरिफाई कर दिया उसको बॉडी में वापस भेजना, और इस बार ये काम होता है एक वेन के थ्रू, जिसका नाम क्या होगा क्योंकि वो किडनी से अटैच्ड है, रीनल वेन। तो ये है किडनी के दो मेन काम। किडनी के बारे में एक बहुत इंटरेस्टिंग डिटेल एग्जिस्ट करती है जो शेयर करनी बनती है, और वो ये है कि मान लीजिए अगर किसी कारण से एक किडनी फेल हो जाती है और उसको बॉडी से निकाल दिया जाता है, तो ऐसे केस में जो किडनी बॉडी में रह जाती है उसकी ये एबिलिटी है कि वो अपने साइज को 50% से इंक्रीज कर सकती है ताकि वो जो दूसरी वाली किडनी है उसके फंक्शन को कवर अप कर सके। ये हो जाती है बात हमारी कंप्लीट कौन से पार्ट के बारे में, किडनी। अब किडनी जो वेस्ट निकालती चली जा रही है वो अपने अंदर स्टोर नहीं करती, वो जाता है उसके बाद उससे नेक्स्ट वाले पार्ट में जिसका नाम है URETERS. इस पार्ट की एग्जैक्ट लोकेशन को अगर हम बॉडी में देखें तो ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। अगर हम डायग्राम में देखें तो ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। एक ट्यूबलर या फिर ट्यूब लाइक पार्ट है। क्वांटिटी की बात करें तो दो होती है नंबर में, one attach to each kidney. और अगर इसकी लेंथ की बात करें तो दोनों मेल्स और फीमेल्स में ऑलमोस्ट सेम लेंथ ही होती है और काफ़ी लेंथी होती है। It is about eight to ten inches long. इसके अगर फंक्शन की बात करें तो इसका फंक्शन है transportation of urine from the kidneys to the urinary bladder. इसके अंदर जो मसल्स प्रेजेंट होती हैं उनका फंक्शन है टाइट हो जाना और फिर रिलैक्स हो जाना, ताकि जो इसके अंदर यूरिन प्रेजेंट है वो अगले वाले पार्ट में चला जाए। ये हो जाती है बात हमारी URETERS के बारे में।
अब हम EXCRETORY SYSTEM में आगे चलें तो हमारे अगले पार्ट का नाम है URINARY BLADDER। डायग्राम में इसको देखें तो ये दिखाई देता है कुछ इस प्रकार से, और इमेज में इसको देखें तो ये दिखाई देता है कुछ इस प्रकार से। इसके डिस्क्रिप्शन पॉइंट्स की बात करें तो इसका मटेरियल होता है मस्कुलर, यानी कि ये मसल से बना होता है। और मसल से हम सोच सकते हैं कि इसका टेक्सचर कैसा होगा, इलास्टिक। इलास्टिक का मतलब इसमें एक्सपेंड होने की और कॉन्ट्रैक्ट होने की क्षमता होगी। और शेप की बात करें तो शेप इसका होता है जैसे कि हम देख सकते हैं पाउच के जैसा। अब यहाँ से अगर हम इसके फंक्शन की ओर चलें तो पिछले पार्ट में हमने ये सीखा था कि पिछला पार्ट यानी कि URETERS URINE लेके आता है इस पार्ट तक। तो जब इस पार्ट पे URINE आता है तो URINARY BLADDER उस URINE को लगातार कलेक्ट करने का काम करता है और ये उस URINE को तब तक कलेक्ट करता है जब तक इसकी कैपेसिटी होती है, which is 400 ml, which is quite a large amount, just a bit less than half a litre of water bottle. उसके बाद ही जाके कहीं ये उस URINE को पास आउट करता है। अब इस URINE के कलेक्शन का कारण क्या है तो वो तो काफ़ी ऑब्वियस हो जाता है कि अगर URINE एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम तक कलेक्ट नहीं होगा तो हम लगातार यूरिनेशन करते रहेंगे। जैसे जैसे हमारी KIDNEYS URINE प्रोड्यूस करेंगी वैसे वैसे ही हमारी बॉडी यूरिनेट करती रहेगी, जो कि अपने आप में एक बहुत ही uncomfortable and at the same time unmanageable situation हो जाएगी। तो इस प्रकार से URINARY BLADDER urination को कंट्रोल करता है और उसको एक लेस फ्रीक्वेंट एक्टिविटी बनाता है। ये बात हो जाती है URINARY BLADDER के फंक्शन की। एक छोटी सी इंटरेस्टिंग डिटेल एग्जिस्ट करती है URINARY BLADDER के बारे में यहाँ पे, और वो है about the time for which it can hold urine, and that time is 5 hours, which if you think about it is quite a substantial time. ये टाइम अगर मिनट्स में एग्जिस्ट करता तो बॉडी के लिए एक डिफिकल्ट सिचुएशन होती, लेकिन इसके आवर्स में होने से बॉडी के लिए एक ईजी सिचुएशन क्रिएट होती है। तो ये हो जाती है बात हमारी कंप्लीट कौन से पार्ट पे, URINARY BLADDER। अब हम चलेंगे EXCRETORY SYSTEM के फोर्थ एंड लास्ट पार्ट की तरफ, जिसका नाम है URETHRA। इसको अगर हम डायग्राम में देखें तो ये वाला पार्ट है ये, और अगर इमेज में देखें तो this is the image and this is the part. इसके डिस्क्रिप्टिव्स की बात करें तो एक ही डिस्क्रिप्टिव एग्जिस्ट करता है यहाँ पे, जो है इसके साइज के बारे में, which states that it is a tube with a small and narrow opening, यानी कि एक ट्यूब है जिसकी ओपनिंग अपने आप में काफ़ी छोटी होती है। इस पार्ट के फंक्शंस की बात करें तो इसके दो मेन फंक्शंस हैं। पहला फंक्शन इसका है URINE को URINARY BLADDER में ही कंटेन करके रखना, और ये काम ये करता है एक मस्कुलर स्ट्रक्चर की हेल्प से जिसका नाम है यूरेथ्रल स्फिंक्टर, जिनको हम इस इमेज में देख सकते हैं। ये है ये वाला पार्ट, और जैसे कि हम देख सकते हैं ये उस पॉइंट पे आते हैं जहाँ पे URINARY BLADDER कनेक्ट करता है URETHRA से। तो ये भी हम समझ सकते हैं कि काफ़ी ऑब्वियस फंक्शन है ये। अगर ये मस्कुलर स्ट्रक्चर एग्जिस्ट नहीं करता तो URINE जो है वो ऑटोमेटिकली पिछले पार्ट से इस पार्ट में आ जाता, जबकि अभी क्या हो रहा है, ये पार्ट उसको रोक के रखता है।
एक फंक्शन तो ये है। यूरेथ्रा के दूसरे फंक्शन की बात करें तो वो है to pass the urine out of the body in a controlled flow when the necessary pressure is applied. यानी कि जब एक ऑर्गेनिज्म सही प्रेशर लगाएगा तो यूरिन इसके थ्रू ही पास आउट हो जाएगा बॉडी में से, और जब तक वो प्रेशर नहीं लगाएगा तब तक यूरिन ऑटोमेटिकली पास आउट नहीं होगा, which is obviously very important. Also अगर एक लास्ट डिटेल इसमें बताएं तो यूरेथ्रा एक ऐसा पार्ट है जो मेल्स में काफ़ी लेंदी होता है जबकि फीमेल्स में काफ़ी छोटा होता है। मेल्स में इसका साइज 22 सेंटीमीटर के अराउंड होता है जबकि फीमेल्स में इसका साइज 4 सेंटीमीटर के अराउंड होता है। ये हो जाती है बात हमारी complete fourth and last part of the excretory system urethra. This completes the study of our topic. अगर आप इस टॉपिक को बाद में रिवाइज करना चाहते हैं तो आप ये वाली शीट यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप टॉपिक पे खुद को टेस्ट करना चाहते हैं तो आप ये वाली शीट यूज़ कर सकते हैं। टॉपिक के सक्सेसफुल कंप्लीशन के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू। अगर आप चैनल को अपनी study के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो चैनल को SCBSE कर लीजिए और नए TOPICS के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें उसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। एंड इस टॉपिक के बाद आने वाले नेक्स्ट टॉपिक का लिंक है ये, इसको आप अभी स्टार्ट करते हैं तो बीच में एक ब्रेक ज़रूर ले लें। मिलते हैं अगले टॉपिक में।